अरह से एंडियों को मजबूती देने का काम किया आज प्रकाशी बादल जी और बाला साथ ठाकरी जी के सच्चे अन्युआई भी हमारे बीच हुए है हाल में ही एंडियों के गठन के पतीस साल पूरे हुए है यह पतीस वर्ष देश की प्रगती को गती देने और खेत्रिय आकांशाओं को पूरा करने के रहे हैं यानि राज्जों के विकास से राष्ट्र का विकास इस मंत्र को एंडियों ने निरंतर ससक्त किया है इस यात्रा में जो पुराने साती रहे हैं मैं उनका तहे दिल से अभिनंदर करता हूँ बविष्ट की यात्रा के लिए जो नए साती आये हैं मैं उनका रदय से स्वागत करता हूँ साथियों एंडिये के पचीस वर्सों की इस यात्रा के साथ एक और सुखत सहीयोग जुड़ा है यह वो समय है जब हमारा देश आने वाले पचीस वर्सों में एक बड़े लक्ष की प्राप्ति के लिए कदम बढ़ा रहा है यह लक्ष विक्षिद भारत का है आत्मन्दिर भर भारत का है कोटी कोटी भारतिय आज नए संकल्पों की उर्जा से भरे हुए हैं इस महत्वपों कालखन में एंडिये की बहुत बड़ी भूमिका है एक तरह से यह नए उर्जा से भरी हुई त्री शक्ति है N से न्यू इंडिया के लिए D से डेवलप नेशन के लिए A से एस्पिरेशन और पीपल एड रीजन के लिए देश का गरीब देश का मध्यंपर्ग देश के युवां महलाएं दलीत पीडीत शोशित वंचित आदिवासी सभी का विश्वास NDA पर है हमारे जो समाज सास्त्री है राजनीती सास्त्री है और अर्थ सास्त्री है वो भी भारत के विकास के लिए NDA को एक पॉजिटिव फोर्स के रुप में देख रहे है हमारा संकल्प पॉजिटिव है एजन्डा पॉजिटिव है भावना पॉजिटिव है और हमारा रास्ता भी पॉजिटिव है मैं अक्सर कहां करता हूँ कि सरकारें बहुमत से बद्ती हैं लेकिन देश सब के प्रयास से चलता है इसलिए आज जब हम विक्सिद भारत के निर्मान में जुटे हैं तब एंडिये सब का प्रयास की इस भावना का प्रतिनीदित्व कर रहा है साथियों हमारे देश में राजनीती गठबंदोनों की एक लंबी परंपरा रही है लेकिन जो भी गठबंदन नेगेटिविटी के साथ बने बेक कभी भी सफल नहीं हो पाए कॉंग्रेस ने नब्बे के दसक में देश में अस्थिर तालाने के लिए गठबंदनों का इस्तेमाल किया कॉंग्रेस ने सरकारे बनाई सरकारे बिगाड़ी इसी दोर में 1998 में एंडिये का गठण हुआ था लेकिन एंडिये क्यों बना क्या तब सिर्फ सरकार बनाना या सत्ता हासिल करना ही एंडिये का लक्ष था आप भी जानते हैं ऐसा नहीं था एंडिये किसी के विरोध में नहीं बना था एंडिये किसी को सत्ता से हटाने के लिए नहीं बना था बलकि एंडिये का गठण देश में स्थिर्फा लाने के लिए हुआ था और जब देश में स्तिर्फ सरकार होती है तो देश वो फैसले करता है जो काल जई होते हैं देश की दिशा बदलने वाले होते यह हमने अटल जी के कारकाल के दोरान भी देखा और यह पिछले नव वर्षों में भी हम बार बार देख रहें हैं भारत में स्थीर और मजबुत सरकार होने से आज पूरे विश्व का भारत पर भरोसा बढ़ा है साथियों एंडिये की एक और विश्यस्ता रही है जब हम विपक्ष में थे तब भी हमने हमेशा सकारात्मक राजनीती की हमने कभी नकारात्मक राजनीती का रास्ता नहीं चुना हमने लोकतंतर को मजबूत करने के लिए अपना हर दाईत्मन निभाया हमने विपक्ष में रहकर सरकारों का विरोध किया उनके गोटालों को सामने लाए लेकिन कभी जनादेश का अपमान नहीं किया हमने सरकारों का विरोध करने के लिए कभी भी विदेशी मदद नहीं मांगी हम विपक्ष में रहें लेकिन हमने देश के विकास में ना रोड़े अठकाएं और ना ही रुकावट बनें आज कल हम देखते हैं कि केंद्र सरकार की योजनाओं को विपक्ष की कई राज्य सरकारें अपने यहां लागू नहीं होने देती अगर यह योजनाओं लागू होती भी है तो उन्हें रफ्तार नहीं पखणने दी जाती यह लोग सोचते हैं कि अगर उनके राज्यों में गरीबों को केंद्र की योजनाओं का लाब मिल गया तो कैसे काम चलेगा उनकी राज्यरिती कैसे चलेगी मुझे आद है गरीबों के घर के लिए हर गर जल के लिए अईश्मान भारत योजना के लिए कितनी ही बार विपक्ष के मुख्यमंत्रियों को मुझे चिठिया लिखनी पड़ती है लेकिन ये लोग गरीब के कल्यान को भी राज नितिक नफा नुक्सान से ही तोलते रहे साथियों जब गठबंदन सत्ता की मजबुरी का हो जब गठबंदन ब्रस्टाचार की नियत से हो जब गठबंदन परिवारबात की नीति पराधारित हो जब गठबंदन जातिवार और छेत्रवाद को ध्यान मरक्कर किया गया हो तो वो गठबंदन देश का बहुत नुक्सान करता है 2014 से पहले की गठबंदन सरकार का उधारण हमारे सामने तमाम उठा पटक के बीच वो गठबंदन सरकार किसी तरह अपने दस साल ठीच पाई लेकिन देश को क्या मिला प्राइम मिनिस्टियर के उपर भी एक आला कमान पॉलिसी पैरालिसीस निर्णे लेने में अक्षमता बांती भांती के पावर सेंटर्स अव्यवस्ता और अविश्वास खीचतान और करप्षम लाखों करोडों के गोटाले आपको याद होगा जब भी पिछली सरकार के कुशासन पर समाल उठते थे तो गटवन्दर की मजबूरिया गिनाई जाती थी बहाना ये की गटवन्दन के कारण क्रेडिट लेने के लिए तो हर कोई आगे आता था लेकिन जैसे ही कुछ गडवर होती थी तुरंत अपने सयोगियों पर दोश मण दिया जाता था हम सवभाग्य शाली है कि NDA की स्थिती इससे बिलकुल विप्रित है अलग है हमारे लिए गटवन्दन मजबूरी का नहीं बलकि मजबूती का माध्यम है NDA कोईलेशन कंपल्संस का नहीं बलकि कोईलेशन कॉंट्रिबुशंस का प्रती है क्रेडिट भी सबका है दाईत्व भी सबका है NDA में कोई भी राजनितिक दल बड़ा और कोई भी राजनितिक दल छोटा नहीं है हम सभी एक लक्ष के लिए आगे बढ़ रहे हैं आपने देखा है 2014 हो या फिर 2019 भाजपा को भहुबत से अधिक सिटे मिली लेकिन सरकार NDA की ही रही NDA की भागिदारी बनी रही साथियों NDA के गड़न से लेकर ही हमारा संकल्प समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुँचने का रहा है जो वंचित है जो शोसित है उसको ससक्त करना हमारी प्रांत्वित्ता है आज देश की जनता देख रही है कि NDA में कौन-कौन से दल है NDA में जितने भी दल है वे समाज के ऐसे वर्गों के बीच काम करते हैं जो वंचित रहे हैं शोसित रहे हैं हमारे समू में गाउं, किसान, दलीत, पिछडे, आधिवाश्यों के बीच काम करने वाले ये सारे नेता यहां है NDA में जो दल है वो ऐसे छेत्रों में काम करते हैं जिनकी पहले दिल्नी में सुनवाई तक नहीं होती थी NDA एक प्रकार से छेत्रिया आकांशाओं का बहुत ही खुपसरत इंद्र धनूश है NDA देश के लिए देश के लोगों के लिए समर्पीत है NDA की विचारधारा है Nation First Security of Nation First NDA की विचारधारा है Progress First NDA की विचारधारा है Empowerment of People First साथियों आपको याद होगा NDA की बैटर में हमने संक्रप लिया था कि हम देश की गरीबी को गरीबों की ताकत से ही गरीबी को पनास करेंगे इसलिए इन वर्षों में हमारा सबसे जाना जोड गरीबों को ससक्त करने पर रहा हमने स्रमयोगी को सनमान दिया dignity of labor पर बन दिया हमने गरीब को सुरक्षा का एसाथ दिया हमने गरीब को ये विश्वाद दिया गिए आपके हर प्रयास के पीछे NDA सरकार एक बरोसे मन साथी की तरह आपके साथ खड़ी है जैसे किसान को अगर सही बीच और खाद पानी मिल जाए तो वो पैदावर का रिकॉर्ड बना देता है वैसे ही हमने गरीबों को ससक्त करने के लिए उन्हें हर संभव मदद की इसका परिग्रम क्या आया अभी नीती आयोक की सबसे ताजा स्टड़ी आई है आप में से को जुमित्रों ने उसका उलेग भी किया इस तड़ी के मुताबिक 2015-16 के बाद के पांच वर्सों में ही साड़े तेरा करोड लोग गरीबी रेखा से बहार आ गए है इसके पूर्वा वर्ल बेंक की रिपोर्ट के सामने आया कि कैसे बहुत कम समय में ही 40-42 करोड लोगों ने गरीबी को परास्त किया है आयमेप के मुताबिक Extreme Poverty याने अती गरीबी भी भारत में खत्म होने की कगार पर है यह आयमेप का रिपोर्ट कह रही है साथियों यहां NDA के आप सभी साथी तो जमीन से जुड़े लोग है आप देखिए जब किसी गरीब को पक्का घर मिलता है तो यह सिर्फ एक छट की जरुवत पुरा नहीं करता है बलकि यह उस परिवार को सुरक्षा कबच देता है उसके सपनों को पंख देता है जब गरीबों को बैंक लोन देने के लिए सरकार अपनी तरफ से गारंटी देती है तब उनको एक साथी मिलता है एक सहारा मिलता है और ऐसे में प्रगति के लिए तरक्की के लिए उनके प्रयास दो गुने हो जाते हैं जब गरीब को हम मुप्त इलाज का भरोसा देते हैं तो उससे एक परिवार ही नहीं बलकि उसके आने वाली पीडियों का भविश भी सुरक्षित हो जाता है आप सभी जामते हैं कि पहले जब गरीब परिवार में बिमारी आती थी तो उसके पास दो ही विकलकों होते थे या तो अपनी आखों के सामने अपनों को जीवन के लिए संगर्ष करते देखें या फिर मकान, दुकान, खेद, खलिहान जो भी थोड़ा बहुत पास में हो उसे बेचें या गिर भी रखें पीडी दर पीडी गरीब को गरीब रखने के इस कुछ चक्रों को भी NDA सरकार की अनेक योजनाओं ने तोड़ दिया है गांदी जी से लेकर बाबा सा बांबेर कर और लोहिया जी तक सभी ने जिस सोशल जस्टिस की सामाजिक नयाए की अवधारा की थी और मैं समता हूँ हम जो कर रहे हैं वो यही सच्चा सोशल जस्टिस है सामाजिक नयाए एंडिये सरकार ने वोट बेंक की राजनीति को विकास वाद की राजनीति में बदला है ये एंडिये सासन ही है जिसमें छोटे किसानों रहिडी पट्री फुट्पांथ वालों को पहली बार मदद मिल रही है हमारे विश्वकर्मा साथियों को भी पहली बार ये विश्वास मिला है कि उनके लिए भी कोई सरकारी योजना बन सकती है साथियों, गरिबी से भारत की इस लड़ाई का एक और पक्षा है आप सब ये भी जानते हैं कि पहले हमारी माताओ बहनों के नाम पर प्रॉपर्टी खरिंदे का चलन कमी था वे एक प्रकार से घर के समाज के आर्थिक फैसलों से कटी हुई थी देश की आधी आबादी और परिवार को चलाने वाली ताकत का जब ये हाल हो तो गरीबी से पार पाना आसान कैसे हो सकता था अब जब बहनों के नाम बैंक अकाउंट खुले उनके नाम पर घरों की रजिस्ट्री हुई उनके नाम पर रण मिलने लगे तो एक नया सामर्त समाज में पैदा हुआ मुद्राय योजना की सबसे बड़ी लाभारती हमारी बहने है स्टार्ट अप इंडिया की सबसे बड़ी लाभारती हमारी बेटिया है जो देश में नौ करोड स्वयम सहायता समू बने हैं, उनकी सबसे बड़ी लाभार्ती गाउं बर रहने वाली दलीत, पिछडे आधिवासी समायत की बेहने, मैं पिछडे जनों मत्रपदेश गया था, एक आधिवासी गाउं में गया था, वहाँ ये स्वयम सहायता समू की अब तो हमेरी पहचान है, हम लगपती दीजी हैं, हमारा कारोवार इतना है कि आज हम लगपती बन गए हैं, ये बहुत बड़ा परिवर्तन है साथियों, साथियों, एंडिये सरकार ने महिलाओं के कल्यार को, उनकी तकलीप कम करने को सर्वोच प्रात्वित्ता दी हैं, ज पहनों को सम्मान और सुरक्षा दोनों मिला, जब नल से जलाया, गैस का सिलेंडर आया, तो उनकी परेशानी कम हुई, उनके समय की बचत हुई है, इस समय को वो अपने परिवार की आए बढ़ाने में उप्योग कर रही है, ये सिर्फ गरीबी से बहार निकलने का प्रयास नहीं है, बलकि विमेन लेड डेवलोप्मेंट का रास्ता है, जिसे एंडिये ससक्त कर रहा है, आज डिफेंस से लेकर माइनिंग तक हर सेक्टर को बेटियों के लिए खोल दिया गया है, देश को पहली आदिवासी महिला राश्पती देने का सोभा गया, एंडिये को मिला ह है, साथियों, नव साल में हमने केवल एक लक्ष के साथ काम किया है, कि हम देश स्वासियों का, खास कर गरीब और वंचित का जीवन बहतर बना सके, मैं चाहूंगा कि जो लोग अकेडेमिस से जुड़े हैं, गवर्नेंस टडिस से जुड़े हैं, वो इस दिशा में रिसर् सरकार का future vision क्या है, scale of working क्या है, speed of working क्या है, उसकी work spirit क्या है, इसका मुल्यांकर किया जाए, इन सभी परामिटर्स पर NDS सरकार का काम न केवल असाधान साबित होगा, बलकि एक model के तोर पर उबरेगा, हम केवल आज की जर्रोतों के लिए काम नहीं कर रहे हैं, हम आने वाली पीडियों के बविश्कों भी सुरक्षित बना रहे हैं, मैं आपको एक उधान देता, हमारे ये बहुत आसान था, कि आजादी के 45 साल पूरे होने पर, हम भी कोई समारक बना देते, दिल्ली में कोई इमारत अपने नाम पर खड़ी कर देते या कोई मुर्ती लगवा देते, लेकिन हम देश के कौने-कौने में एक लाख अमरुत सरोवर बना रहे हैं, हमारा स्केल, हमारा स्पीड, हमारी स्पिरीट, और इसकी वजह से हमारे काम का स्कोप ये अभूत पुर्वा है, हम विका भी कर रहे हैं, और विरासत को भी सहज रहे हैं, हम बेकिन इन्डिया पर भी बल दे रहे हैं, और पर्यावरन की रक्षा भी कर रहे हैं, साथियों, हमारी नियत साब है, नीतिश पस्ट है, और निने ठोस हैं, एंडिये सरकार ने बीते नव वर्षों में ब्रस्टाचार के हर रास्ते को बंद करने के लिए हर संभो प्रयास किये, पहले सप्ता की गलियारों में जो बिचोलियों गुमते थे, हमने उनको बहार कर दिया है, हमने टेकनोलोजी की मदद से, लिकेज की हर संभावनाओ को दूर किया है, जंदन, आधार, मोबाईल, इसकी त्री शक्ति से हमने करोड़ों फरजी लाभारतियों को गरीबों का हक छिनने से रोका है, आप सोचिए, देश में करीब-करीब दास करोड़ ऐसे फरजी लाभारति थे, जिनका जन्म ही नहीं हुआ था, और जिने सरकारी मदद जा रही थी, ये पैसे मेरे किसी गरीब भाई बेहन के थे, किसी आधिवाची के थे, किसी पिछडे और दलित साथी के थे, ये एंडिये सरकार है, जिसने गरीब से हो रही इस लूट को बंद किया है, इन नव वर्षों में, तीस लाख करोड रुपिये, यहां कड़ा छोटा नहीं है, तीस लाख करोड रुपिये, डारेक बेनिफिट ट्रांसपर, डिबीटी के जरिये, सीधे लाभारतियों के मैंक हातों में पहुँचे, ऐसा करके हमने गरीबों का कम से कम, तीन लाख करोड रुपिया, गलत हाथों में जाने से बचाया है, साथियों, लोक तंत्र में, राज नीती, अलग-अलग वीजन को देश के सामने रखने का एक माध्यम होती है, लेकिन हर वीजन का, हर विचारधारा का मक्सद एक ही होता है, गुड गवरनन्स और देश वाज्यों की सेवा, पॉलिटिक्स में प्रतिश परता हो सकती है, लेकिन सत्रुता नहीं होती, आखिकर हम एक ही देश के लोग है, एक ही समाज का हिस्सा है, लेकिन दुर्भाग्य से आज वीपक्ष ने अपनी एक ही पहचान बना ली है, हमें गाली देना, हमें नीचा दिखाना, बावजुद इसके हम एंडिये के सभी साथ्यों ने हमेशा देश को दलों के हित से उपर रखा है, हमने राजनितिक शोहार्द और सालिंता को बनाए रखने के लिए प्रयास किये है, ये एंडिये सरकारी है, जिसने प्रणवदा को भारत रत्न दिया, जो जीवन पर कॉंग्रेस पर रहे थे, लेकिन हमें उन्हें ये सन्मान देने में संकोच नहीं किया, ये एंडिये सरकारी है, जिसने मुलाहम सी यादव, शर्द पवार, गुलाम नभी आजार, तरुन गोगोई, एमसी जमीर, मुझफर बेग, ऐसे अनेक नेताओं को, जो राजनितिक दरश्टी थे हमारे साथ नहीं हैं, हमारे खिलाब है, हमने पदमसब मान दिया हैं उन लोगों को, ये नेताओं भी कभी बीजेपी या एंडिये में नहीं थे, लेकिन हमने देश सेवा में उनके लंबे योगदान को स्विकार किया, उसे समरा, उनने सम्मानित किया, लोग तंत्र की ये मुलभावना एंडिये की कारिशली में आपको हर जगत दिखेगी, इस समय भारत G20 समिट को होस्ट कर रहा है, इसे जुड़े आयोजन, देश के हर राचे में, हर हिस्से में हो रहे हैं, हमने इन आयोजनों को बेन्यू ताय करते समय कभी ये नहीं सोचां कि किस राजे में कौन सी पार्टी की सरकार है, कोरोना के समय भी मैंने लगातार सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ व्यक्तिगत समवात किया, मिटिंग की, कौन मुख्यमंत्री किस पार्टी का ह यह विचार कभी हमारे बीच नहीं आया इसी तरह आप उन दिनों को भी याद करिए जब भाशा लेंग्वेज लोगों को बांटने के एक टूल के तौर पर इस्तिमाल होती थी लेकिन NDA सरकार की सोच देखिए NDA सरकार ने मात्रु भाशा को बल दियना शुरू किया और आज भाशा उसके माध्यम से मात्रु भाशा के माध्यम से मेरे युवाँ डॉक्टर और इंजियर बने इसका आउसर देने का जरिया भाशा बन रही है हमने हमारी विरासत को दरोहरों को ग्लोबल बनाने के लिए लगातार प्यास किये है यहाँ पर कई हमारे सात्यों ने इसका उलेक किया आज योग वैश्विक एक्ता का एक माध्यम बन गया है आज मिलेक्स एक ग्लोबल ट्रेंड बन रहा है श्री अन्न की चर्चा हो रही है और इसका लाग हमारे हर खेत्र के छोटे छोटे किसानों को मिल रहा है हम देश के लोगों को जोडते हैं वो देश के लोगों को तोडते हैं साथियों विपश के लोग जिस गलती को बार बार दोहरा रहे हैं वो है देश के सामान्य मानवी की समझदारी को वे लोग अंडरेस्टिमेट करते हैं लेकिन देश की जनता सब कुछ खुली आखों से देख भी रही है और समझ भी रही है जनता देख रही है कि ये पार्टियों क्यों ही खटा हो रही है जनता ये भी जान रही है कि वो कौन सा ग्लू है गौंध है जो इन लोगों को इन पार्टियों को जोड़ रहा है किस तरह छोटे छोटे स्वार्थ के लिए मुल्यों और सिद्धान्तों से समझोता किया जा रहा है लोग देख रहे हैं कि केरल में लेट और कॉंग्रेस एक दूसरे के खुन के प्यासे हैं लेकिन बैंगलूरू में दोनों पार्टियों के नेता हाथ में हाथ डालकर मुश्करा रहे हैं लोग देख रहे हैं कि बंगाल में लेट और कॉंग्रेस के नेता उपर उनके कारकरता उपर टीम्सी हमले कर रही हैं लेकिन इनके नेता टीम्सी के खिजाब कुछ भी बोलने से बच रहे हैं इसलिए देश के लोग कह रहे हैं कि गल्बहियां मिशन नहीं हैं मजबूरियां हैं इनकी सचाएं आपको दूसरे राज्यों में भी दिखाई देगी नेशनल कांफरेंस के नेता और पीडिपी के नेता एक दूसरे को कैसी कैसी गालिया देते हैं आरजेडियों और जेडियों के लोग कैसे कैसे सब दो से एक दूसरे को नवातते थें देश की जनता ने ये सब करीब से देखा है और देख रही है इसलिए इनकी नुरा कुस्ती हो या मजबूरी की दोस्ती इसकी हकीकत 140 करोड देशवाच्यों के सामने आ चुकी है साथियों अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए ये लोग पास पास तो आ सकते हैं लेकिन साथ नहीं आ सकते इन्हें अपने कायर करताओं के भी परवा नहीं है ये अपने कायर करताओं से उम्मीद करते हैं कि जीवन पर जिसका विरोध किया उसका अचानक सतकार करने लगे अब ऐसे मैं इन दलों का कायर करताओं खुद ब्रमीद है कि करे तो क्या करे मैं तो आज ये भी कहूंगा कि जो लोग आज मोदी को कोशने के लिए इतना समय लगा रहे हैं अच्छा होता वो देश के लिए सोचने में गरीब के लिए सोचने में अपना समय लगाते हम उनक के लिए सिर्फ प्रासना ही कर सकते हैं साथियों चोबिस का चुनाव बहुत दूर नहीं है देश के लोग मन बना चुके हैं कि तीसरी बार फिर एंडिये को ही आउसर देना है देश का मन आप जानते हैं लेकिन विदेश का मन भी बहुत कुछ संकेद दे रहा है आम तोर पर जब भी किसी देश में चुनाव का समय निकट आता है तो उसका बहुत बड़ा असर उसके वाईश्विक सबंदों पर भी होता है हर एक को लगता है कि भई आप तो चुनाव का वर्ष है अभी सरकार के साथ अभी रहने दो एक बार चुनाव हो जाए नई सरकार आएगी तब सोचेंगे कोई भी दूसरा देश उस सरकार के साथ जो चुनाव बिल्कुल निकट हो वहाँ समन्द बनाने से पहले समाज करने से पहले सो बर सोता है फोरेंड कंट्री हमेशा चुनाव के नतीजों का इंतिजार करते हैं लास्ट यह जब होता है तो सोते हैं कि एक बार चुनाव नतीज आ जाना तो फिल देखेंगे जो सरकार जाने वाली होती है उस पर कोई भी देश अपना टाइम और एनरजी इनिवेस्ट नहीं करना चाहता लेकिन इस सबाएं भारत का मामला कुछ अलग है सब को पता है कि हमारे यहां कुछ महिनों में चुनाव होने वाले हैं फिर भी अनेकों महत्वपुन देश जाए अमेरिका हो फ्रांस हो अस्ट्रेलिया हो जपान हो यूए हो यूके हो सब एंडिये सरकार के प्रतिनीजियों को इन्वाइट कर रहे हैं तमाम देश भारत को मान और सम्मान दे रहे हैं कितने ही देश भारत के साथ बड़े बड़े और वो भी दुर्गा में समझोते कर रहे हैं ऐसा इसलिए क्योंकि वो भी जानते हैं कि भारत के लोगों का भरोसा एंडिये पर है यानि भारत में जन्मत किसके साथ है ये दुनिया के देशों को भी पता है साथियों एंडिये का विस्तार सिर्फ संख्या या बाउगलिक विस्तार का नहीं है ये ये भारत एंडिये का जो विस्तार है ये हमारे प्रती विश्वास का दायरा भी बढ़ा रहा है जन्ता एंडिये की हिस्ट्री और केमेस्ट्री दोनों को देख रही है तभी तो हमारा गणित भी बड़ी आसानी से जुड़ता है आप देखिए दोहजार चौदा में एंडिये को देश ने लगवक 38 परसेंट बोट दिये थे दोहजार चौदा में लेकिन दोहजार उन्नीस में हमारे देश सेवा भाव को देखते हुए देश ने हमें 45 परसेंट बोट दिये और आपको जानकर के खुशी होगी इनमें सवा दोसों से अधिक सीटे ऐसी थी जो हम जीत करके आए सवा दोसों से अधिक सीटे जहां 50 प्रतिशत से अधिक बोट शेर एंडिये को मिला है एंडिये का हर सहियोगी जो मेहनत कर रहा है उसे तय है कि 24 में एंडिये का वोट शेर 50 प्रतिशत से भी उपर जाएगा आपकी मेहनत रंग लाने वाली है मैं विश्वात से कहता हूँ आपकी मेहनत बेकार नहीं जाएगी देश की जनता को आपके सब के नित्रुत्व पर भरोसा है पुरे देश में हमारे अनेग साथी एक बड़ी ताकर बनकर उपरेंगे हम हर बुभाग हर बर्ग हर समाज को विक्सिद भारत के मिशन से जोड़ेंगे साथियों हमें विकास के मुद्दे पर ही जनता के पाद जाना है हमारा एकी लक्ष है विकास भारत का विकास भारत के कोटी कोटी लोगों की आशा आकांशा ही हमारा एजन्डा है हम पूरी शक्ति लगा देंगे हम मेहनत करेंगे इमांदारी से काम करेंगे और यही हमारी गारंटी है और लाल के लिए से मैंने कहा था यही समय है सही समय है आज देश में एक माहोल बन चुका है देश का आत्म संबान और आत्म विश्वास आज अभूत्पुर मुँचाई पर है जैसे कोई इमारत बनाने से पहले नीव का निर्माड होता है वैसे ही पिछले नव वर्षों में नए भारत की एक मजबूत नीव का निर्माड हो चुका है इस मजबूत नीव पर हम सभी को नए भारत का आत्मंदिर भर भारत का विक्सित भारत का निर्माड करके ही रहना है और आपने मुझ पर इतना विश्वात रखा है इतना प्रेम बरसाया है इतना स्ने किया है मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ और आपके माध्यम से मैं डेश वाच्चों को विश्वात दिलाता हूँ कि मैं अपने परिश्रम में अपने प्रयासों में कहीं कोई कमी नहीं रहने दूँगा मुझसे गलती हो सकती है लेकिन बदनियत से मैं दूर रहूंगा बदनियत से कोई काम नहीं करूँगा और साथियों मेरा जीवन आप देखते हैं देश देख रहा है मेरे शरीर का हर कान मेरे समय का हर ख्षान देश को ही समर्पीत है आपका ये विश्वास आपके ये आशिरवात ये मेरी उर्जा है और साथियों आप सब कह रहे थे कि दोहजार चौदा में देश की एकॉनोमी दस्वे नंबर पर थी आज पांच में नंबर पहुंची है और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ एंडिये के तीसरे टम में इस देश की एकॉनोमी दुनिया में तीसरे नंबर पर होके रहेगी हर सपने संकल्प है और हर संकल्प सिद्धी के लिए हम जी जान से जुटे हुए लोग है समर्पित भाव से जुटे हुए लग है और आज जिस उमंग और उत्सा से आपको एक-एक की बात जो मैंने सुनी मेरे लिए भी वड़े प्रेरक थी उत्सावर्दक थी आपका विश्वास विजय का विश्वास जन सामान्य की सोच को बखुबी व्यक्त करने का आपका तरीका वाकई प्रभावित करने वाला था मैं मानता हूँ कि पचीश साल की आत्रा की आज की महत्वपून बैटक पचीश साल बाद देश जब सो साल की आजादी मनाएगा हमारे सामने भी पचीश साल का नक्षा है दोस्तों देश जब अम्रुत महत्सों मना रहा है तो हमें सेवा करने का मोका मिला है और आप लिख के रखिये यही लोग है यही लोग है जब देश सो साल की आजादी का पर्म मनाएगा आपी के परिश्रम से आपकी के पुर्शार्ट से आपी के नेत्रत्व से यह संभव होने वाला है यह मैं साब देख रहा हूं दोस्तों इस विश्वास के साथ मैं फिर एक बार आप सभी का इस बैठक में आने के लिए एंडिये को ससक्त करने के लिए मैं रिदय से बहुत आभार व्यक्त करता हूं जो सुजाव आये हैं उन सुजाव को नड़ा जी और उनकी टीम जुरूर उसको पूरा करेगी साथियों पिजले नव साल में मेरी विस्तता के कारण शायद कभी आप मैं से किजने संपर करने का प्रयास किया हो और मैं न कर पाया हूं हो सकता है इस नव साल में मेरे प्रवास के दर्वियान साथियों स्पी जी सीकूरिटी का कारण आपको उचित स्थान न मिला हो हो सकता है किसी इन्विटेशन कार में आपका नाम रह गया हो नव साल में ऐसा बहुत कुछ हो सकता है लेकिन आपने कभी भी शिकायप नहीं की आपने कभी भी मन में बुरा नहीं माना गल्तियां हुई होगी कभी-कभी तो मेरे ध्यान में भी आई है कि कारकें के वाद पता चलता घरे वो तो महां खड़े थे उनको ध्याँ होना चाहिए था लेकिन उसके बावजुद भी आपका प्रेम कभी कम नहीं हुआ साथ को ये विश्वात मेरी बहुत बड़ी थाकत है मेरी बहुत बड़ी पूझी है और आपी के भरोसे आपी के साथ चलने का मुझे बहुत अनुभव भी मिलता है आनन भी मिलता है मैं फिर एक बार आप सभी साथियों का रिड़े से अभार व्यक्ते करता हूँ और मैं विश्वाद दिलाता हूँ कि हम देश की आशा आकांशा को पूरा करने में एक टीम बंड करके एकता के साथ एक जुडता के साथ आत्म विश्वास के साथ संकल्प के साथ चल विजय होके रहेंगे जनता के आशिरवात पूर बहार मिलते रहेंगे अपने कर्तुत्व के कारण समर्पन के कारण धे निश्टा के कारण जनता के प्रति हमारे लगाव के कारण यह सब संभव होने वाला है जनता जनारदन है